हेलो, इस वीडियो में दो मुद्दों पर बात करेंगे। सबसे पहले ये जो खबर अभी चल रही है कि सचिव ने खंडन किया है, जो साठ चालीस का जो फॉर्मूला है नियमावली में, जो नया अपडेट की बात हो रही है कि जिस बेसिस पर मेरिट बनेगा साठ चालीस के बेसिस पर, इस खबर का सचिव ने खंडन किया है। सबसे पहले इस पर बात करेंगे और उसके बाद अगर ये साठ चालीस का इम्प्लीमेंट हो गया फॉर्मूला तो डेफिनेटली कुछ को फ़ायदा होगा, कुछ को नुकसान होगा। किसे फ़ायदा होगा और किसे नुकसान होगा, इस पर बात करेंगे। और अगर किसी को नुकसान हो रहा है तो उसकी भरपाई कैसे होगी, कैसे वो कॉम्पेंसेट होगा, उसको क्या करना चाहिए जो नुकसान से बच जाए, इस मुद्दे पर बात करेंगे। सबसे पहले आते हैं जो सचिव का रिस्पॉन्स वाली बात पर। कोई भी प्राइवेट न्यूज़पेपर, चाहे वो दैनिक भास्कर हो, हिंदुस्तान हो या कोई भी, ये गवर्नमेंट का न्यूज़पेपर नहीं है, सरकारी न्यूज़पेपर नहीं है, इसमें सरकार की कोई जवाबदेही नहीं, ये एक प्राइवेट कंपनी है। इसमें प्रकाशित खबरें डेविएटेड भी हो सकती हैं एक्चुअल न्यूज़ से, इस बात में भी कोई दो राय नहीं है। इसका डेविएशन हो सकता है, जो असल खबर है उससे डेविएट हो सकती है खबर, और कई सारे मीडिया हाउसेज ये सब करते भी हैं। लेकिन जहाँ तक इस खबर की बात है तो इसको कंफर्म करना पड़ेगा सरकार को, और जब तक कोई सरकार का रिप्रेजेंटेटिव, चाहे शिक्षा मंत्री हो, सचिव हो या कोई भी शिक्षा विभाग के अधिकारी हैं, इस बात को कंफर्म नहीं करेंगे तब तक इस बात को 100% श्योरिटी के साथ नहीं कहा जा सकता है। लेकिन इस बात का फुल चांस है कि इस खबर सही है। अब जहां तक सचिव के खंडन करने की बात है, देखिए जब एस टी टी 2022 वाली भी जब खबर आई थी, दैनिक भास्कर में ही आई थी, उस दिन भी लोगों ने ये खबर चला रखा था कि सचिव ने इस बात का खंडन किया है और सचिव ने कहा है कि अखबार में प्रकाशित खबर फेक है। ये बात हुई थी, आप जाकर के पुराना वीडियो देख लीजिए, ये इस बात को कुछ लोगों ने चलाया था और आज भी वैसा ही कुछ रिपीट हो रहा है। तो अभी आपको मेरे ख्याल में थोड़ा रुकना पड़ेगा, शाम तक इस बारे में क्लैरिटी आ जाएगी। वैसे भी आज फ्राइडे का दिन है, फ्राइडे को सचिव और दूसरे अधिकारी शिक्षा विभाग के मिलते हैं। इस कंसर्न को लेकर के आज बहुत सारे कैंडिडेट वहां पर जाएंगे और जो सही खबर वहां से निकल के आएगी उसको, उसके बारे में मैं आपको शाम तक अपडेट करूंगा। तो अभी वहां से असल में अपडेट आने दीजिए, बाकी कई तरह की चीज़ें इस बीच में चलेंगी लेकिन उन पर बहुत ज़्यादा गौर करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन एक इशारा हुआ है, अगर नियमावली को लेकर के अखबार ये प्रका-, प्रकाशित कर रहा है कि साठ चालीस का फॉर्मूला सरकार ला रही है, तो इसमें बहुत ज़्यादा हैरानी की बात नहीं है। आप खुद भी देखें, यूपी का देख लें, झारखंड का देख लें, राजस्थान का देख लें, दिल्ली का बहाली प्रक्रिया देख लें, एक बिहार ही ऐसा स्टेट था सभी बड़े स्टेट्स के अंदर जिसकी बहाली बाकी सभी स्टेट्स से अलग थी। आप खुद चाहें तो इस चीज़ को चेक करें, आप बिहार सरकार की बहाली की नियमावली 2020 को कंपेयर करें यूपी से, राजस्थान से, दिल्ली से, किसी भी और बड़े स्टेट से। जो छोटे-छोटे स्टेट है, मेघालय, त्रिपुरा, उनका मैं नहीं जानता, उनका मैंने बहाली का प्रक्रिया नहीं देखा है, लेकिन कई सारे बड़े स्टेट्स का मैंने देख रखा है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। बिहार का बिल्कुल अलग ट्रैक पर था बहाली का तरीका। तो अगर सरकार बाकी स्टेट्स की तरह, बिहार कुछ इनिशिएट तो कर नहीं सकता है, उसका रीज़न ये है कि जो पॉलिटिशियन के साइड से जो रिप्रेजेंटेशन है वो भी घटिया है, जो ब्यूरोक्रेसी के साइड से रिप्रेजेंटेशन है वो भी घटिया है। तो ये लोग ज़्यादा से ज़्यादा कॉपी कर सकते हैं। तो ये कॉपी करेंगे इस बात का फुल चांस था इस बार। ये मैंने पहले भी कई बार कहा था कि चूंकि बहुत प्रोटेस्ट हुआ है इसलिए इस बात की फुल चांस है कि ये किसी न किसी स्टेट से बहाली का तरीका कॉपी करेंगे। अगर थोड़ी देर के लिए मान लीजिए कि साठ चालीस नहीं होता है, कुछ और हो जाएगा, दस परसेंट बीस परसेंट आगे पीछे कुछ हो जाएगा, लेकिन होगा तो ऐसा ही कुछ, ये बात पक्का है। इस बात को आप बिल्कुल पक्का मान के चलिए कि होगा ऐसा ही कुछ। और जो मैंने पहले कहा था कि इस बात की फुल श्योरिटी है, शिक्षा विभाग के एक बड़े अधिकारी ने ये बात आज से एक हफ्ता पहले ही कहा था कि प्राइमरी के अंदर टीईटी का वेटेज आने जा रहा है। वो खबर भी बिल्कुल आप पक्का मान के चलिए, वो मैं किसी एस टी कैंडिडेट या सी टी कैंडिडेट के को रेफरेंस बना करके मैं नहीं कह रहा हूँ। तो ये होगा तो ऐसा ही कुछ, या तो साठ चालीस हो जाए या दस बीस परसेंट किसी की तरफ टिल्ट हो जाए, लेकिन इसी तरह कुछ होने जा रहा है क्योंकि बाकी सभी स्टेट्स के अंदर ऐसा ही होता है। ये बात आप पक्का मान के चलिए। बाकी इस बारे में ऑफिशियल डिक्लेरेशन जब होगी तो उस पर मैं आपको अपडेट करूंगा। बाकी शाम तक सचिवालय से जो कुछ निकल के आएगा उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। अब आते हैं इसके दूसरे पहलू पर, किसे फ़ायदा है और किसे नुकसान है। मान लीजिए साठ चालीस वाला भी देखिए, बाकी मैंने पहले की वीडियोस में भी ये बात कहा है कि प्राइमरी वालों को ये सबसे कोई मतलब नहीं है। सेकेंडरी में भी, एस टी में भी कंप्यूटर साइंस, सोशल साइंस छोड़कर बाकी सबको इतना इन सब चीज़ों में नहीं कोई इंटरेस्ट है। ये मामला है mainly computer science, social science का, जहां पर 5000 सीट पर एक जगह 26,000 लोग हैं, एक जगह 1700 सीट पर 17,000 लोग हैं। तो ये मामला इन्हीं दो सब्जेक्ट का है और इन दो सब्जेक्ट के अंदर कंपटीशन ज़्यादा लोगों के क्वालिफाई कर जाने की वजह से इतना टाइट हो गया है कि मतलब हर पाँच पाँच दस दस परसेंट का आगे पीछे अगर हुआ तो वो बहुत सारे कैंडिडेट को रेस में ले आएगा और बहुत सारे कैंडिडेट को रेस से बाहर कर देगा। थोड़ी देर के लिए माने कि साठ चालीस का फॉर्मूला इंप्लीमेंट हो गया, तब क्या होगा? पहले एक लिस्ट बनी थी, आप लोग उस बारे में ऑलरेडी अवेयर हैं। उस लिस्ट से जो कट ऑफ के करीब वाले लोग हैं वो बाहर होंगे। कट अब अब पाँच नंबर का डिफरेंस, छः नंबर, आठ नंबर, मतलब कट ऑफ के उतना ऊपर तक के लोग बाहर हो सकते हैं अगर उनका एकेडमिक स्कोर ख़राब है तब। और उनको रिप्लेस करेगा वैसा कैंडिडेट जिनका एस टी स्कोर उनके आसपास ही है, जो बाहर होता हुआ कैंडिडेट उससे बहुत ज़्यादा फर्क नहीं, पाँच नंबर आठ नंबर तक का फ़र्क हो, लेकिन एकेडमिक स्कोर बहुत ज़्यादा हो, वैसा कैंडिडेट आकर के रिप्लेस कर देगा। तो रिप्लेसमेंट, लेकिन दूसरी तरफ बहुत सारे ऐसे ही कैंडिडेट हैं जिनका स्कोर बहुत ज़्यादा है, मान लीजिए एक सौ पच्चीस है, एक सौ तीस है, एक सौ पैंतीस है, उन कैंडिडेट का अगर एकेडमिक स्कोर एवरेज के आसपास भी है तो उनको रिप्लेस करना इतना आसान नहीं, वो कहीं ना कहीं अपनी जगह बना ही लेगा, चाहे वो जनरल से निकल के कैटेगरी में आ जाए, ये हो सकता है, लेकिन वो अपनी जगह बना लेगा वैसा कैंडिडेट जिसका स्कोर बहुत ज़्यादा है।
तो यही सब है कि जो कट ऑफ के आसपास वाले लोग हैं पाँच नंबर आठ नंबर के डिफरेंस पर वो लोग, और अगर दो शर्तें हैं यहाँ पे, पहले तो आप कट ऑफ के पाँच नंबर आठ नंबर के अंदर होने चाहिए और दूसरा आपका एकेडमिक स्कोर एवरेज या बिलो एवरेज है, तब आप अपने आप को डेंजर में मान के चलिए, तब आप अपने आप को ख़तरे में मान के चल सकते हैं। तब ये हो सकता है कि आपको कोई और आगे रिप्लेसमेंट हो जाए। और चीज़ तो मैं दोनों के लिए बोल रहा हूँ, कंप्यूटर साइंस के लिए, सोशल साइंस दोनों के लिए। कंप्यूटर साइंस में तो कट ऑफ भी ज़्यादा है, कंपटीशन भी ज़्यादा है। अगर दो, दोनों सब्जेक्ट का अगर कंपेयर करें कंप्यूटर साइंस सोशल साइंस में, तो कंप्यूटर साइंस में जो कंपटीशन है वो सोशल साइंस से भी ज़्यादा है, क्योंकि सीटें कम हैं और उस हिसाब से देखें तो हर सीट पर कितना कैंडिडेट फाइट कर रहा है, तो वो फिर सोशल साइंस से काफ़ी आगे है। तो यही सब तमाम चीज़ें हैं कि जो करीब के लोग हैं उनके लिए परेशानी है, पर इसका सोल्यूशन बस एक ही है कि सीट बढ़ाने की मांग की जाए। और सोशल साइंस में तो डेफिनेटली सीट बढ़ेगी क्योंकि वो एक मैंडेटरी सब्जेक्ट है, उसके टीचर हर एक स्कूल में उसकी रिक्वायरमेंट होती है। पर दूसरी तरफ कंप्यूटर साइंस की अगर बात करें तो वो एक मैंडेटरी सब्जेक्ट नहीं है, एक ऑप्शनल सब्जेक्ट है जिसको कैंडिडेट जल्दी सिलेक्ट करना नहीं चाहता। जो पढ़ने वाले कैंडिडेट हैं वो भी नहीं करना चाहते, जो ना पढ़ने वाला कैंडिडेट है वो क्यों करेगा, क्योंकि इस तरह की सब्जेक्ट में चीटिंग करना भी बड़ा मुश्किल है कंप्यूटर साइंस में। बाकी सब्जेक्ट में तो कुछ कैंडिडेट अपनी मर्जी से भी लिख सकता है, कंप्यूटर साइंस में क्या लिखेगा। तो कंप्यूटर साइंस अभी के लिए है कि एक पॉपुलर सब्जेक्ट नहीं है, ऊपर से एक ऑप्शनल सब्जेक्ट भी है, तो इसलिए इतनी बड़ी रिक्वायरमेंट नहीं है। ऊपर से ये भी है कि इलेवन ट्वेल्व में ही है, इलेवन ट्वेल्व के अभी उतना ज़्यादा स्कूल नहीं है, नौ हज़ार प्लस स्कूल है, इसमें से तीन हज़ार स्कूल में तो अभी कमरे भी नहीं बने ठीक से। आप ये मान के चलिए कि अप्रॉक्सीमेटली छः हज़ार के आसपास ये स्कूल है जो कि फुल्ली फंक्शनल है। सरकार कुछ भी दावा करे वो अलग मामला है, लेकिन छः हज़ार प्लस स्कूल ही आज के टाइम पर फुल्ली फंक्शनल है और उसमें से तकरीबन एक हज़ार के आसपास कंप्यूटर टीचर ऑलरेडी हैं। बाकी जो सीटें बन गई बच गई उसको आप कैलकुलेट कर लीजिए, उसमें आईसीटी का भी लफड़ा बीच में है। लेकिन यह है कि अगर ये साठ चालीस का फॉर्मूला अगर इम्प्लीमेंट हो जाता, होगा कि नहीं होगा मुझे नहीं पता, लेकिन अगर इम्प्लीमेंट हो जाता है तो कंप्यूटर साइंस में कम से कम चार हज़ार सीट चाहिए उन सभी लोगों को एकोमोडेट करने के लिए जो पहले लिस्ट में थे। इस बात पे गौर कीजिए कि कम से कम चार हज़ार सीट चाहिए। अगर तीन साढ़े तीन भी आया तो हो सकता है जनरल मेल बीसी मेल कई सारे कैंडिडेट बाहर हो जाएंगे। इन दो कैटेगरीज में खासी आफत आएगी इन्हीं दो कैटेगरीज में, क्योंकि भीड़ भी यहीं पर ज़्यादा, कंपटीशन भी यहीं पर ज़्यादा। तो यही सब तमाम चीज़ें हैं। बाकी शाम तक रुकिए, इस बारे में क्लैरिटी आ जाए तो बेहतर है। जो सचिव का आप देख रहे हैं ट्विटर हैंडल आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, ये भी अभी खाली है, यहाँ पर भी कुछ भी नहीं है। बाकी कई लोग कुछ तरह के हो सकता है दावा करें कि कॉल रिकॉर्डिंग और व्हाट्सएप के रिप्लाईज वगैरह, तो उन सब चीज़ों पर अभी भरोसा मत कीजिए। शाम तक जो सही न्यूज़ आएगी उस पर मैं आपको अपडेट करूंगा, लेकिन चांस है कि इसी के आसपास ऐसा ही कुछ रहेगा, इस बात का फुल चांस है। और पहले से भी लोग समझ रहे थे, ये ऐसा कुछ नहीं है कि कोई बड़ी अनसुलझी पहेली थी, पहले से भी लोग इस चीज़ को समझ रहे थे कि ऐसा ही कुछ होने वाला है। आ, बाकी ये हो सकता है कोई इस बदलाव से सहमत हो, कोई असहमत हो, वो अलग चीज़ है।
लेकिन ये एक्सपेक्टेड ट्रैक पर ही है, बदलाव की उम्मीद थी और वही हो भी रहा है। तो देखते हैं आगे क्या कुछ होता है। आगे अब शाम तक वेट कीजिए। बाकी बेहतर यही रहता है कि अगर इस तरह की घोषणा सरकार कर रही थी तो सर पहले एक डॉक्यूमेंट ही ले आना चाहिए था, या सचिव ही ट्वीट कर देते या शिक्षा मंत्री ही ट्वीट कर देते और उन सब्जेक्ट्स पर ज़रा ध्यान दिया जाता जहां पर असल में कॉन्फ्लिक्ट है। फिर वही होगा कि उन सब्जेक्ट्स के कैंडिडेट फिर सड़क पर उतर जाएंगे। ज़्यादा से ज़्यादा सीट बढ़ा के, खास करके इन दो सब्जेक्ट में ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट को एडजस्ट किया जाए, अभी के टाइम पर यही मांग होनी चाहिए। बाकी सीट बढ़ाने के लिए आगे आने वाले दिनों में जो कुछ।